Welcome viewers, आज इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं एक स्पेशल टाइप ऑफ क्रोमोसोम के बारे में, that is the giant chromosome, जिसको Polytene chromosome भी कहा जाता है। जो Polytene chromosome है, पॉलीटीन that means एक से अधिक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स जिस क्रोमोसोम में हो वो कहलाएगा Polytene chromosome. यह वास्तव में इंटरफेज अवस्था में पाए जाते हैं किसी कोशिका की, और इनका characteristic feature है कि इसमें बहुत सारे बैंड और इंटरबैंड रीजन होते हैं, इसलिए इनको कहते हैं Polytene chromosome, क्योंकि एक से अधिक हजारों की संख्या में जो डीएनए के स्ट्रैंड्स हैं, तंतु हैं, वो इस एक क्रोमोसोम में पाए जाते हैं। हम जानते हैं कि वास्तव में एक क्रोमोसोम में एक ही डीएनए का मॉलिक्यूल होता है, लेकिन उसके रेप्लिकेशन के फलस्वरूप एक ही क्रोमोसोम में अनेकों डीएनए स्ट्रैंड्स उपस्थित हो जाते हैं, पॉलीटीन। और इसका कारण, इसका ये जो स्पेसिफिक बैंडिंग पैटर्न है, यह किसी स्पीसीज विशेष के लिए स्पेसिफिक होता है और उस पर्टिकुलर क्रोमोसोम का characteristic feature है, उसकी विभिन्न डेवलपमेंटल की अवस्थाओं के अनुरूप इसमें परिवर्तन संभव है। यह जो Polytene chromosomes हैं, ये नॉर्मली डिप्टीरियन लार्वा में, इंसेक्ट लार्वा में पाए गए हैं, लेकिन वहाँ डिप्टीरियन लार्वा के अतिरिक्त यह बाकी जीव जगत में भी पाए गए हैं। अगर हम अपने पादप वर्ग की बात करें तो यह एंजियोस्पर्म्स में देखे गए हैं, यह इनवर्टिब्रेट्स में, प्रोटोजोआज में देखे गए हैं। एक इंसेक्ट के दूसरे ऑर्डर that is Collembola में भी पाए गए हैं। जितने कार्सिनोमाज हैं यानी कैंसरस टिश्यू, उसमें भी Polytene chromosomes का पाया जाना एक नॉर्मल बात है। एंजियोस्पर्म्स में यह जो ओव्यूलर सेल्स हैं, जो अपना मेगास्पोर है, उसके कोशिकाओं में पाए गए हैं। हमें पता है मेगास्पोर में पोलर न्यूक्लियाई होता है, साइनर्जिड्स होते हैं और एंटीपोडल सेल्स होते हैं। साइनर्जिड्स के बीच में अपना एग सेल पाया जाता है।
तो उनमें से polar nuclei, synergids, antipodal cells, इन सब में पॉलीटेनी हैज बीन ऑब्जर्व्ड। इसके अतिरिक्त जब जाइगोट से एम्ब्रियो बनता है उस समय जो हॉस्टोरियल सेल्स हैं उनमें भी पॉलीटेनी हैज बीन ऑब्जर्व्ड। जो Polytene chromosomes हैं उनके कुछ कॉमन फीचर्स हैं, वो किसी भी वर्ग में, समूह में पाए जाएँ, कहीं पर भी जीव जगत में पाए जाएँ, इनके कुछ characteristic फीचर्स हैं। उनमें से कुछ हैं, सबसे पहला तो under replication of some genomic loci. जो डीएनए मॉलिक्यूल है उसका रेप्लिकेशंस होते हैं और उन रेप्लिकेशंस के फलस्वरूप अपने को बहुत सारे डीएनए के तंतु मिल जाते हैं। अब depending upon the type of polyteny, जिसके बारे में अभी हम बात करेंगे, कई बार ऐसा होता है कि जरूरी नहीं कि संपूर्ण डीएनए मॉलिक्यूल ही रेप्लिकेट हो, उसका कुछ अंश एम्पलीफाई हो सकता है, कुछ अंश का रेप्लिकेशन बार-बार हो और वहां पे पॉलीटेनी हो उस particular part of the chromosome में, और बाकी की जगह पे रेप्लिकेशन नहीं हो, अंडर रेप्लिकेशन हो। दूसरा इसका जो characteristic फीचर है वो है इसमें जब अपन इसको स्टेन करते हैं, अभिरंजित करते हैं, वही क्रोमोसोमल स्टेन से, एसिटोकार्मिन है, बेसिक फ्यूस्चिन है और सीन है, उस समय इसमें स्पष्ट रूप से बैंड और इंटरबैंड रीजन पाए जाते हैं। बैंड और इंटरबैंड रीजन का मतलब है डार्कली स्टेनिंग पार्ट, जिनको हम बैंड रीजन कह रहे हैं। और हमें पता है कि किसी भी डीएनए का जब कॉम्पैक्शन होता है, जब क्रोमोसोम बनता है, उस समय ये जो बैंडिंग होती है, जो, अ, कॉम्पैक्शन होता है, that is because of the histone proteins. तो जिस भी अंश में डीएनए के, अ, इस क्रोमोसोम के जिस भी पर्टिकुलर पार्ट में histone chromosomes, uh, histone protein sorry, और उस पे लिपटा हुआ डीएनए की मात्रा अधिक होगी, वह अधिक डार्क स्टेन लेंगे and they appear as the band. So they are basically the tightly compacted heterochromatin part of the chromosome. और जहां पर ये कॉम्पैक्शन लूज होगा वहां ज्यादा अभिरंजक नहीं रुकेगा और वो हमको लाइट कलर्ड नजर आएंगे। तो दे जो अपने इंटरबैंड रीजन है, दो बैंड्स के बीच वाला जो रीजन है, वहां पे लूजली कॉम्पैक्टेड यूक्रोमैटिन पार्ट पाया जाता है उस क्रोमोसोम का।
हमने पहली चीज बोली, Polytene chromosomes किसी भी कोशिका के न्यूक्लियस की इंटरफेज अवस्था में पाए जाते हैं। इंटरफेज अवस्था में पाए जाते हैं मतलब होमोलोगस क्रोमोसोम्स के रूप में हैं और वहां पे जो क्रोमैटिड्स हैं they are paired thick bundles के रूप में, जिसके कारण पॉलीटेनी नजर आ रही है। यह अपने से बड़े साइज के नजर आ रहे हैं, ये जायंट क्रोमोसोम्स के रूप में नजर आ रहे हैं। और इसके कारण इसकी जो मॉर्फोलॉजी है इनको, इस क्रोमोसोम की, वो परिवर्तित हो जाती है। इंटरफेज अवस्था में है का मतलब इसमें ट्रांसक्रिप्शन संभव है। तो विशेषकर जब ट्रांसक्रिप्शन हो रहा हो तो विशिष्ट संरचनाएं, जिनको अभी हम देखेंगे Balbiani रिंग्स कहते हैं, puffs कहते हैं, वो भी नजर आते हैं। तो basically presence of Balbiani rings and these band interband regions, these are the two characteristic features of any polytene chromosome. अब पॉलीटेनी की जो प्रक्रिया है उसके अपनी कुछ विशेषताएं हैं। पॉलीटेनी हम कह रहे हैं कि डीएनए का रेप्लिकेशन हुआ, उसकी एक से अधिक प्रति बन गई। अगर सोचा जाए तो पॉलीप्लॉइडी में भी एक से अधिक डीएनए के मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं, पर दोनों में बहुत अंतर है। पॉलीटेनी की जो पिक्यूलियर फीचर्स हैं जो उनमें है, जिसके कारण इसको हम किसी भी माइटोटिक साइकिल से अलग कहते हैं। हम इसको कहते हैं एंडोमाइटोसिस के कारण होता है, पर अगर गहनता से देखा जाए तो यह माइटोसिस या एंडोमाइटोसिस से अलग प्रक्रिया है। तो जो पॉलीटेनी की प्रक्रिया है उसके फलस्वरूप जो कोशिका है उसके साइज में वृद्धि हो जाती है, that is it gets hypertrophied. Hypertrophy मतलब साइज में वृद्धि, और उसमें जो डीएनए है वो सक्रिय है, उसका function normally it is secretory in nature. इसकी जो पिक्यूलैरिटीज है उनमें से पहली पिक्यूलैरिटी ये है कि जो Polytene chromosome है उसके बनते समय माइटोसिस की प्रक्रिया नहीं होती।
सेल साइकिल में G phase is there, G one phase, interphase के दौरान अपन इंटरफेज अवस्था को तीन चरणों में विभक्त करते हैं, जी वन, फिर सिंथेटिक एस जब डीएनए रेप्लिकेशन होता है, और जी टू, और इसके बाद जो कोशिका है वो माइटोसिस के अपने स्टेजेस में एंटर हो जाती है, यानी prophase, metaphase, anaphase and telophase. जब पॉलीटेनी की प्रक्रिया हो रही होती है उस समय माइटोसिस, सेल साइकिल की माइटोसिस वाली कड़ी नहीं पाई जाती, यानी कोशिका में तैयारी होती है, जी फेज होता है इंटरफेज का, और फिर सिंथेटिक फेज आ जाता है। And this process, that is repetition of G phase and S phase, it results in multiple copies of the DNA molecule. दूसरी चीज है कि जब ये रेप्लिकेशन होकर चुकता है, अब वापस से अगर अपन माइटोसिस की बात करें, सामान्य कोशिका विभाजन की, समसूत्री विभाजन की, तो जो डीएनए रेप्लिकेट होता है सिंथेटिक फेज में, वो माइटोसिस के दौरान दोनों क्रोमेटिड्स अलग हो जाते हैं। यहाँ जब समसूत्री विभाजन की अवस्था ही नहीं आ रही है, का मतलब है कि जो डीएनए स्ट्रैंड्स बन रहे हैं वो एक दूसरे से अलग नहीं हो रहे हैं, वो आपस में पेयर बना करके ही उपस्थित हैं न्यूक्लियस में। जब माइटोसिस ही नहीं हो रहा तो उस केस में अपना जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियोलस है, क्योंकि ये सब प्रोफेज अवस्था में विलीन होते हैं, इनका विलय, सॉरी विलीन होते हैं during the prophase stage of mitosis. तो जब माइटोसिस की प्रक्रिया में एंटर ही नहीं हो रहे तो जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियोलस है, दे रिमेन इंटैक्ट और इन कोशिकाओं में माइटोसिस नहीं होता। इन कोशिकाओं का साइज बढ़ता है, इनके न्यूक्लियस का साइज बढ़ता है, इनके chromosomes giant chromosomes, polytene chromosomes के रूप में बढ़ते जाते हैं। इनमें ये सक्रिय रहते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस होता है, ट्रांसक्रिप्शन होता है इस डीएनए पे, लेकिन माइटोसिस नहीं होता। सिर्फ गैप फेज, जी फेज और एस फेज एक दूसरे पे के बाद रिपीट होते चले जाते हैं। अब यह वो चित्र है जो हम जब भी Polytene chromosome का देखते हैं, या तो इसका एक अंश देखते हैं तो हम ये बैंड्स और इंटरबैंड रीजन देखते हैं। और जब किसी भी Polytene chromosome का डायग्राम जो हमको दूसरा देखने को मिलता है वो ये वाला मिलता है।
This is basically the classic type of polytene chromosome जो डिप्टीरियन अपने कायरोनोमस लार्वा में या अपने ड्रोसोफिला में उसमें पाया गया। इसमें क्या हो रहा है, इसमें कोशिका में जितने भी क्रोमोसोम्स हैं वो सेंट्रोमियर रीजन पे आपस में जुड़े हुए हैं, फॉर्मिंग this, uh, क्रोमोसेंटर्स। और ये डिफरेंट जो क्रोमोसोम्स हैं सभी में पॉलीटेनी पाई जा रही है, जिसके कारण यह इन बैंड्स के रूप में होमोलोगस क्रोमोसोम्स जिसमें मल्टीपल स्ट्रैंड्स डीएनए के बन गए हैं और यह आपस में, अ, सोमैटिक साइनेप्सिस हो रखा है। नॉर्मली साइनेप्सिस की बात हम करते हैं जब अर्धसूत्री विभाजन होता है, लेकिन यहाँ पर तो इंटरफेज अवस्था है और इंटरफेज सोमैटिक सेल की इंटरफेज अवस्था में भी होमोलोगस क्रोमोसोम्स एक दूसरे से एसोसिएटेड हैं उन, और इस तरह के थिक स्ट्रैंड लाइक स्ट्रक्चर्स बना रहे हैं। So because of somatic synapsis इस तरह के एक पॉइंट पे क्रोमोसेंटर पे जुड़े हुए विभिन्न क्रोमोसोम्स जिनमें सब में पॉलीटेनी पाई जा रही है, इसलिए बैंड इंटरबैंड नजर आ रहे हैं। संपूर्ण रूप से इनमें साइनेप्सिस है और जिन पार्ट्स पे साइनेप्सिस नहीं है वो असाइनेप्टिक रीजन्स हैं। तो इस प्रकार से जितने नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं वो क्रोमोसेंटर पे जुड़े हुए हैं और जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं वो साइनेप्सिस करके सोमैटिक साइनेप्सिस के कारण स्ट्रैंड्स बनाए हुए हैं। बीच-बीच में ये विभक्त भी हो सकते हैं, मतलब एक दूसरे से साइनेप्टिक इंटरैक्शन नहीं होगा, तो ये असाइनेप्सिस नजर आ रहा है। तो this basically is the diagram showing polytene chromosomes in the entire nucleus of this, uh, Chironomus titanus. अब हम शुरू से बात कर रहे हैं कि यह इंटरफेज अवस्था के में पाए जाते हैं जो Polytene chromosomes हैं। इंटरफेज अवस्था में दे आर एक्टिवली ट्रांसक्राइबिंग। तो जब इतने सारे मल्टीपल थ्रेड्स में किसी पर्टिकुलर रीजन में ट्रांसक्रिप्शन होगा अगर वो हीट्रोक्रोमैटिक रीजन है तो उसकी क्रोमैट जो अपना क्रोमैटिन फाइब्रिल्स हैं, जो डीएनए मॉलिक्यूल हैं, वो हिस्टोन से सेपरेट होंगी, तब तो they will be available for RNA polymerase enzyme so that transcription may be initiated. As a result of which puff जैसे स्ट्रक्चर्स, बहुत सारे मल्टीपल रिंग जैसे स्ट्रक्चर्स इस कंप्लीट Polytene chromosome में नजर आते हैं। They were first of all observed by Balbiani, और इसलिए इस तरह की जो ये रिंग्स बन जाती हैं because of active transcription of the particular region, जिसके कारण प्रोडक्ट की मात्रा उस पर्टिकुलर कोशिका में बहुत अधिक हो जाती है। और that is the basic significance of polyteny. हमने कहा कि ये सिक्रीटरी टिश्यू में पाए जाते हैं, या जो सिक्रीटरी टिश्यू है उनकी कोशिकाएँ पॉलीटेनी अवस्था में आ जाती हैं, because इतने सारे डीएनए जब अपना प्रोडक्ट बनाएँगे तो उस प्रोडक्ट की मात्रा अधिक होगी। कोशिका जब माइटोसिस में प्रवेश नहीं कर रही है, माइटोसिस की एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि जब माइटोसिस में कोशिका प्रवेश कर जाती है तो उसमें ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगा क्योंकि क्रोमोसोम कॉम्पैक्शन हो चुका होता है, क्रोमैटिन मटेरियल कॉम्पैक्ट हो चुका होता है, 30 nanometre fibrils and further coiling, supercoiling up to the chromosome. DNA is not available for transcription, and that is not the case with polytene chromosome. So these puff-like structures, जिसका अगर हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर देखें तो मल्टीपल रिंग्स हैं और इन रिंग्स पर मैसेंजर आरएनए का सिंथेसिस हो रहा है। ये जो रोए जैसे नजर आ रहे हैं, फाइब्रिल्स जैसे नजर आ रहे हैं इस लूप पर, यह मैसेंजर आरएनएज हैं जिनका निर्माण हो रहा है इस particular region of polytene chromosome पर। इसलिए यहाँ पे पफ लाइक स्ट्रक्चर्स या Balbiani रिंग्स नजर आ रही हैं। तो जो अपने interphase chromosome है उसका जो बैंडिंग पैटर्न है that is dynamic. वो बात अलग है कि चाहे Polytene chromosome हो या सामान्य डिप्लॉइड क्रोमोसोम, जो हीट्रोक्रोमैटिक रीजन है वो हीट्रोक्रोमैटिक ही रहेगा, जो यूक्रोमैटिक रीजन है वो यूक्रोमैटिक रहेगा। That is same. The only difference is the number of strands of DNA, it increases in a polytene chromosome. And when active transcription takes place, at that time इनका जो कॉम्पैक्शन है वो लूजन होता है, लूप्स बनते हैं। So we say that banding pattern of a polytene chromosome is dynamic.
इसकी क्या महत्ता है Polytene chromosomes की या पॉलीटेनी की? जो Polytene chromosomes हैं ये जाइजेंटिक interphase chromosomes हैं जो हमको किसी भी जीन के जो जेनेटिक ऑर्गेनाइजेशन है उसको समझने में सहायता प्रदान करते हैं कंप्लीट जीनोम की, क्योंकि किसी भी कोशिका के जीनोम में मल्टीपल क्रोमोसोम्स हैं और पॉलीटेनी उनमें से किसी पर भी हो सकती है। जो जीन फंक्शनिंग है वो देखा जा सकता है क्योंकि active transcription is visible in the puff regions in the Balbiani ring region of the polytene chromosome. In polytene chromosomes का उपयोग जीन मैपिंग स्टडीज में भी किया गया है। इनका जो क्रोमोसोम्स का रीअरेंजमेंट है उसका उपयोग या इनका उपयोग इन सीटू हाइब्रिडाइजेशन के में करके और बाय फॉलोइंग या by adopting these processes polytene chromosomes they have been used for gene mapping studies also. Lamp brush chromosome. Thank you.